प्यारे बच्चों नमस्कार। आज की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा छः विज्ञान विषय में अध्याय तीन तंतु से वस्त्र तक की कार्य पुस्तिका के प्रश्नों को हल करेंगे। जो बच्चे चैनल पर नए हैं, जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें और शेयर कर दें। तो शुरू करते हैं आज की क्लास का पहला प्रश्न। तंतु से वस्त्र तक गतिविधि एक, चित्र में दिखाए गए मौसम में तुम कौन से कपड़े पहनते हो? तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक लड़का है जो जिसने आग जला रखी है और अपने हाथों को सेक रहा है। तो इस मौसम में सर्दी का मौसम है, हम ऊनी कपड़े पहनते हैं। अब देखो सूर्य बिल्कुल ऊपर तप रहा है, पसीना पहुंच रहा है लड़का, तो गर्मी के मौसम में हम सूती कपड़े पहनते हैं। और बारिश के मौसम में तीसरा जो है वो बारिश के मौसम में ऊनी और सूती दोनों कपड़े पहनते हैं। क्या सभी कपड़े एक ही प्रकार के रेशों से बने होते हैं? नहीं। हमें रेशे कहाँ से मिलते हैं, आओ पता करें। कुछ रेशे उन जंतुओं से एवं कुछ रेशे पौधों से मिलते हैं, जबकि कुछ रेशे ऐसे होते हैं जिनको मनुष्यों ने बनाया है। गतिविधि दो, नीचे दिए गए पौधे और जंतुओं से हमें कौन-कौन से रेशे प्राप्त होते हैं? तो यहाँ पर देखो आप, ये कपास का पौधा है, तो कपास से प्यारे बच्चों रुई प्राप्त होती है। हमें क्या प्राप्त होती है? रुई। तो इस खाली स्थान में रुई भरोगे। आगे भेड़, भेड़ से हमें क्या प्राप्त होती है? तो ऊन लिखेंगे। आगे जूट का पौधा दिखाए तो, तो इससे हमें, सॉरी, आगे पटसन का पौधा दिखाए, इससे हमें क्या प्राप्त होती है? जूट। आगे है रेशम कीट है आपके सामने यहाँ पर चित्र में, तो रेशम कीट से रेशम प्राप्त होती है। आगे चलते हैं नेक्स्ट, तुम दैनिक जीवन में उन रेशों से होने वाली किन किन चीज़ों का उपयोग करते हैं? तो रेशों से बनने वाला कुर्ता, स्वेटर, टाट, मेट, साड़ी, सूट हम दैनिक जीवन में प्रयोग करते हैं। किसी सूती कपड़े के टुकड़े के कोई धागा बाहर निकालो, क्या तुम इस धागे में से कोई और भी बारीक धागे अलग कर सकते हो? इन बारीक लड़ियों को क्या कहते हैं? तो प्यारे बच्चों, धागे के अंदर और भी जो बारीक लड़ियाँ होती है उन्हें हम कहते हैं, हाँ, तंतु कहते हैं उसे। क्या कहते हैं? तंतु। चित्र में रुई के रेशों से धागा बनाया दर्शाया गया है। चित्र देखकर इस विधि का वर्णन कीजिए। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर आप देख सकते हो, आपके घर में आपकी दादी जी पुराने समय में चरखा काटती हुई आपने देखी होगी। तो चरखे से रेशों को काट कर धागे बनाए जा सकते हैं। ये चरखा है, चरखे से रेशों को काट कर हम धागे बना सकते हैं। गतिविधि चार, उन किन किन जंतुओं के बालों से प्राप्त होती है? ऊन किन किन जंतुओं के बालों से प्राप्त होती है? उन जंतुओं के चित्रों की कटिंग एकत्रित करो और खाली स्थानों में चिपकाओ। तो भेड़, बकरी, योक, ऊंट, इनसे हमें ऊन प्राप्त होती है और उनके चित्र हमें यहाँ पर चिपकाने हैं। आप चिपका लेना। तुम्हारी माँ तुम्हारे लिए ऊन से स्वेटर कैसे बनाती है? तो ऊन दो, ऊन के दो सिरों सिरे लेकर उन्हें सिलाई पर बून बून कर कपड़े बनते हैं। आगे हैं, नीचे कुछ वस्तुओं के नाम दिए गए हैं। सूतली, रेशमी साड़ी, बोरी, रुई, खादी, नायलॉन की रस्सी, स्वेटर, मलमल, चादर, कंबल, पॉलिएस्टर वस्त्र, पॉलीथीन। इनमें काम में आने वाले रेशों के आधार पर निम्न प्रकार वर्गीकृत करें। तो यहाँ पर ऊपर नंबरिंग कर रखी है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ ऐसे। तो देखो दो और सात नंबर जंतुओं से प्राप्त होने वाले हैं। तो दो और रेशमी साड़ी और सात में स्वेटर, स्वेटर ऊन से बनती है, रेशमी साड़ी रेशम से बनती है। तो ये जंतुओं से प्राप्त, पौधों से प्राप्त होने वाले हैं एक नंबर सूतली, फिर तीन नंबर बोरी, फिर चार नंबर रुई, फिर पाँच नंबर खादी, फिर आठ नंबर नायलॉन की रस्सी और नौ नंबर है वो है चादर। मनुष्यों द्वारा निर्मित जो है वो इसमें हो जाएगा मलमल, तो इसमें आ गया आठ नंबर था, छः नंबर इसमें आ जाएगा। तो नंबरिंग कर रखी है उसके हिसाब से आप इनको छांट लेना। ये नाम भी भर सकते हो आप। छः नंबर में नायलॉन की रस्सी, दस नंबर में हम भर सकते हैं कंबल, ग्यारह नंबर में पॉलिएस्टर और बारह नंबर में पॉलीथीन। तो ये हमारे द्वारा, मनुष्य द्वारा निर्मित हैं। आगे चलते हैं नेक्स्ट। यदि कोई कपड़े का टुकड़ा जल रहा है तो तुम कैसे पहचानोगे उनसे प्रयुक्त रेशा सूती, रेशमी, ऊनी संश्लिष्ट है? समूह में चर्चा करके देखिए। सूती तेजी से जलेगा, सूती कपड़ा क्या करेगा? तेजी से जलेगा। मन का न बने, उसका मन का नहीं बनेगा। रेशमी जलना कठिन है, पंख जैसी गंध जलने पर आती है। ऊनी धीरे धीरे जलेंगे, मन का बनना गोल बनेगा। संश्लिष्ट मुश्किल से जलना, मन का बनने लगता है। ठीक है, गोल ऊपर गोल होने लगता है, मन का बनने लगता है। तो इस तरीके से हम जलाकर उनकी पहचान कर सकते हैं। इसके अलावा किन किन तरीकों से तुम पता लगा सकते हो कि वस्त्रों में प्रयुक्त रेशा कौन सा है? तो आप उनको छू करके भी महसूस कर सकते हो, देख करके भी पता लगा सकते हो। आगे उपरोक्त प्रयोग के आधार पर बताओ कि चूल्हे या आग के पास काम करने वाले व्यक्ति को किस तरह के वस्त्र नहीं पहनने चाहिए। तो प्यारे बच्चों, सूती, क्योंकि यह गर्म होने पर चिपकते नहीं हैं। सूती वस्त्र आपको पहनने चाहिए चूल्हे के पास काम करते समय। आगे है, नीचे दिए गए चित्र में रेशम से वस्त्र बनने की प्रक्रियाएं दर्शाई गई है। लार्वा है, रेस कोकून है, रेशम से बने कपड़े हैं, रेशम के धागों से कपड़ा बनते हुए रेशम धागा है। चित्र देखकर इस विधि का वर्णन कीजिए। तो रेशम का लार्वा के मुख से तरल बाहर निकलता है, जो बाहर वायु में आने पर ठोस हो जाता है, जिसे वह अपने शरीर पर लिपेट लेता है और कोकून में बदल जाता है। कोकून को भाप देकर मार देते हैं और उतार कर रेशे प्राप्त कर लेते हैं। रेशे से रेशम धागे और कपड़े बनते हैं।
आगे है, नीचे चित्रों में कपास के वस्त्र बनने की प्रक्रिया को दर्शाया गया है। इन चित्रों को क्रम में लगाओ, जो पहले चरण में से एक नंबर, उसके बाद में दो, तीन, चार, पाँच, छः नंबर में लगाओ। तो यहाँ पर मैंने नंबरिंग की हुई है, एक नंबर पे कपास, उसके बाद में दो नंबर पे चरखा, कपास से जो रुई प्राप्त होती है उसको काटते हैं, हम धागा बनाते हैं तीन नंबर पे, और फिर चार नंबर पे, फिर पाँच नंबर पे और फिर छः नंबर पे, ठीक है। फिर धागों के हम ऐसी गांठ बना देते हैं और फिर उसे फैक्ट्रियों में ले जाते हैं। यहाँ पर चार नंबर में, फिर पाँच नंबर में सिलाई करते हैं, छः नंबर में वस्त्र बन जाता है। सही मिलान करो। तो कताई जो है वो किससे प्राप्त होती है, कताई क्या काम आती है, कताई से रेशों से धागा बनाने की प्रक्रिया। फ्लेक्स जो है वो क्या एक पादप उत्पाद है जिससे प्राकृतिक तंतु प्राप्त होता है। बुनाई क्या है, धागों के दो सेट को आपस में व्यवस्थित करके वस्त्र बनाना है। नायलॉन और पॉलिएस्टर क्या है, संश्लेषित रेशे हैं। तो ऐसे हम इनका मिलान कर सकते हैं। तो प्यारे बच्चों आगे है, एक मिनट, आज की क्लास में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।